इस वीडियो में हम लोग आपको इंडोस्कोपी कैमरा, इंडोस्कोप कैमरा कैसे यूज करना है, उसको फून से कैसे कनेक्ट करते हैं, उसके बारे में बताएंगे और उसकी मुबाइल अब कौन सी है, मुबाइल अब का आइकन कौन सा है, और किस तरीके से उसको यूज करना क्या उसके फीचर है यह आपको डिटेल में बताएंगे तो यह इंडोज को कैमरा है Android camera भी कहते है इसको तो यह हमारे phone के साथ connect हो जाता है इसके साथ यह wire होती है manual आता है और यह कुछ इसके accessories है जो use करने के लिए आपको साथ में मिलती है बेसिक इस वीडियो का परपस है आपको एप के बारे में बताना और connect कैसे होगा वो बताना है यह यहाँ पर इसका USB दिया हुआ है laptop computer के लिए और यहाँ पर इसको अगर ऐसे करेंगे नीचे की तरफ तो यह इसका OTG बन गी यह normal OTG है अगर आपको अपने phone के साथ इसको जोनना है अलग अलग कोई आपके phones के according लिए उसका port जाज सी टाइप को होता है तो उसके आगे आप extension लगा सकते हो इसके आगे भी आपको OTG के लिए अपने phone के हिसाब से उसको अटेज कर सकते हो तो यहाँ पर यह जो मारपास दूसरा phone है इसके अंदर हम लोग वीडियो यह create कर रह इसका icon है जो इसका app का नाम और icon S है तो जब आपने play store से app download करनी है app store से तो यह icon का आपने ध्यान रखना है यह same होना चाहिए तो यह app S की USB camera अगर app गलत होगी तो वो चलेगा ही नहीं तो यह वली app आपने download करनी है इसके अंदर USB camera इसके बाद यह जो camera है इसके आगे यह आ किया हुआ है इस light को control करने के लिए तो आभी मैं इसको connect कर रहा हूं जैसे phone के अंदर यह देखिए हमने connect किया app हमने पहले से download करके रखी हुई है अगर जब आप app download करेंगे तो आप से अगर कोई settings allow मांगेगा तो आपने allow कर देना है यह यहां से पूछ रहा है हमसे कि अग ओपन कीजिए अब एप को ओपन करते ही यह detect हो जाएगा यह देखिए यहां okay कर दिया यह दिखें कैमरा यह detect हो गया है और यह night vision वारा इसका चल रहा हुआ मैं आपको दुबार असरता हूँ बाहर जा रहे हैं आपसे exit कर रही है बाहर आए camera के हमनों connect कर दिया है यह detect हो चुका है और यह जो app है USB camera इसको open किया open करने के बाद यह camera आप detect हो गया और यह camera live जाना start हो गया आपका अब इसके अगर आपने इसमें कोई recording करनी है या photo click करनी है तो आप इसके अंदर यह बटन दिया हुआ इसको आप करेंगे तो यहाँ पर option आ जाएंगी record करने तो record पर click करेंगे recording start हो जाएगी photo click करने तो photo click हो जाएगी तो यह option इसके लिए basically use होता है और जो इसके आगे light आ रही है इस light को अगर अगर आप ध्यान से देखेंगे तो यह button जो नीचे दिया हुआ है यह वला यह जो button है इसमें आप प्रेस करेंगे देखिए light off होगी इस button को दवारा प्रेस किया तो dim light start होगी और किया तो बिल्कुल bright हो गया तो light का जो control है वो इस button के साथ आप जो light है उसको आप control कर सकते ह और वायर इसकी 5.5 मिटर वाली वायर है अलगल मॉडल में अलगल वायर साती है तो इसमें जो मैं भी आपको डेमो दे रहा हूं 5.5 मिटर वायर है और लेंस बिल्कुल इसका smallest lens है तो इस तरीके से आप इस camera को use कर सकते हो अगर आपको फिर भी को issue लगे तो हमारे brand का जो न प्रेक्ट हमारा tested product आता है चेक करकर हम लोग भेजते हैं तो product आपका 100% काम करेगा फिर भी अगर आपको को issue लगे तो आप हमने दियेगे number पर वर्सब कर सकते हैं description box में हमने वर्सब नमर अपना दिया हुआ है thank you